पूरे दिन और रात्री नौ बजकर पचास मिनट तक लगी रहेगी तत पस्चात एकादशी तित्थी प्रारंब हो जाएगी पूरे दिन और रात्री आठ बजकर 45 मिनट तक चलते रहेंगे तत पस्चात आसलेसा नक्षतर में प्रवेश कर जाएंगे पूरे नक्षतर के नक्षतर स्वामी सनी देव हैं आज के जन्मे जातर सुन्दर सांत हिरदेवाले लोगप्रिय प्रसन्न चित धार्मिक कारियों में रुची रखने वाले धन और वाहन से युक्त होते हैं ऐसे जातक चिंतनसील, आत्मकेंद्रित, नियमबध रहने वाले, अल्पव्याई, असपस्टवादी, विश्वास पून पदों पर काम करने वाले, तक्निकी विश्यों में रुची रखने वाले परंतु विशम परिस्थितियों का साहस पून सामना करने वाले भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा शनी और चंद्रमा के स्थिती अनकूल रही तो पून सफल होंगे, चंद्रमा आज भी करक रासी में ही चलते रहेंगे, जिसके राशिश्वामी स्वयम चंद्र देव ही हैं, आज चंद्रमा की यूति राहु के साथ बनी रहेगी, साथ ही मंगल औ केतु की सब्तम द्रिष्टी चंद्रमा पर कायम रहेगी, जिससे समय समय पर नकारात्मक विचारों का पैदा होना और साथ ही सरकारी कामों में सहयोग और नेत्वित करने की प्रबल छंता बनी रहेगी, कुछ मामलों में प्रबल आत्मिश्वास और दिढ़िच्छा सक्ती साथ देंगे और रुके हुए काम संपन होंगे, ब्यावसाई गति सीलता कायम रहेगी, रचनात्मक प्रयास पूरे होंगे, प्रतिनेधित्व करने का मौका मिलेगा, मगर साथ ही स्वास संबंधी जटिलताओं पर सावधानी रखनी चाहिए, आर्थिक लाव मेहनत के मेश का दिन बहुत अच्छा है, आज के दिन किये गए कारे के पूरे होने का प्रतिसरत बहुत ज्यादा रहता है, इस नक्षत्र में की गई शुरुवात सफलता पूर्वक्त संपन होती है और मन मुताविक काम पूरे होते हैं मेश रासी के जात्मों के आत्म दिश्वास और कारे छमता में बिध्धी होगी, रुके हुए काउन संपन होंगे, चंद्रमा का अपने रासी में होना बौर्धिक छमता के इस्तिमाल में सहायक होगा, अपने कारे छेत्र में निरधारित उदेश के प्रतिमान सिक्ता बनी जीवन अस्तर में सुधार की प्रक्रिया चालू रहेगी और बहुत दिनों से सोचे हुए कारे पूरे होंगे, आर्थिक लाव सामाने रहेगा, मगर मन का अंतरदंद, माता के स्वास्त की चिंता, मानसिक तालमेल में कमी याबदास्त का प्रभावित होना और मानसिक जाइक रहेगी विद्यात्यों के लिए आज का समय अन्कूल रहेगा, सिछा कारियों में सफलता मिलेगी और मांगलिक कारे क्रमों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा ब्रिश राजिके जात्मों के प्रयासों में सुधार होगा और उज्या अस्तर बढ़ा रहेगा चंद्रमा के एकरक राशी में होने से कारेचेत में सुधार मिलेगा बौधिक संता में बिधियोगी और ब्यावसाई करति विधियों के प्रयास अनुकूल रहेंगे सरकारी काम काज़ पूरे होंगे शासन सत्ता का सहीयोग बना रहेगा मगर अपने विभागी अधिकारीयों के सहीयोग में कमी संभावित है मेहनत करने की सकारात्मक भावना बिक्सित होगी और संतान संबंधी सुखत समाचार मिल सकता है नीजी निवेस के संबंध में लिये गए निरणय अनुकूल रहेंगे विध्याथियों के लिए आज का समय अनुकूल है कारेश्र में सकारात्मक प्रेणा मिलती रहेंगी और आर्थिक मामलों में सफल रहेंगे नई कार्योजनाओं के प्रस्ताओं भी सामने आएंगे सकारात्मक पहल जारी रखें अचानक आर्थिक लाव संभाव है साजेदारी के कामों में सहीयोग मिलेगा मगर आर्थिक निर्णे लेने में सावधानी रखें नौकरी करने वाले करमचारियों को सकारात्मक प्रेणा मिलती रहेगी अध्यान अध्यापन में उजित सहीयोग कायम रहेगा सामाजिक मानपतिष्ठा में बिद्धी होगी मगर पारिवारिक संबन्दों के साथ ही स्वास्त पर ध्यान देना चाहिए और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा करकराशी वाले जात्मों को धैर्यों संयम से काम लेना चाहिए वाणी की सौम्मेता बनाए रखें अत्यधिक व्यस्ता और जिम्मेदारी के साथ मानसिक क्रिया सीलता और तर्क करने की प्रवरित्ती भी विक्सित होगी सहकर्मियों के साथ तालमेल बिठा कर काम करें सासन सतावा अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा अतिरिक तार्थिक लाव संभव है साथ ही अपने सामान के प्रति सचेत रहें और वाहन सर चलाने में साउधानी बनाई रखें सिंग राशी वाले जात्मों को अनावस्यक भागदोर, मानसिक उतेजना, भ्रहम का उतार चड़ावा और सुख संसाधनों पर अनावस्यक खर्चावाला मिला जुला समय रहेगा मगर मानसिक रूप से अपने आपको द्रिठ प्रतिक या और उर्जावान महसूस करेंगे हाला कि कारियोजनाव की साथक पहल जारी रहेगी, रुके हुए काम भी संपन्ध होंगे अधिकारियों का सहयोग और सागारात्म पेरना बनी रहेगी मगर वाद विवाद और नियायाले संबंधी कारेवाही से बचें आठिक पक्ष मजबूत रहेगा, वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल है सिक्षा प्रतियोगिता में सहयोग मिलेगा, सफल महसूस करेंगे और छोटी यात्रा या प्रवाद संभावित है, साथ ही वाहां सावधानी से चलाएं कन्या राशी के जात्कों के लिए आज का समय कारिच्षित को बिक्सित करने संबनित मामलों में निवेश और योजनाव में आठिक लाव और उसको ब्यवस्थित करने के प्रतिक एंदित रहेगा हाला कि व्यापारिक लेन देन में सावधानी अप्रेक्षित है, राचनापमा प्रहल जारी रहेगी और कारिच्षिनाव के लावदाई अवसर सामने आएंगे संबनित मामलों में यात्रा भी संभावित है, साजेदारी के प्रस्तावों में मेत्र वर्साह योगयों की भूमिका भी लाव दायक रहेगी ब्यावसाइक प्रतिष्था में व्रिद्धियोगी और आठिक पक्ष मजबूत रहेगा विद्याख्यों के लिए आज का दिन सफलता दायक रहेगा और वयवाहिक प्रस्ताव फलिभूत होंगे तुला राशी वाले जात्मों को ब्यावसाइक प्रतिष्था में लाव मिलेगा और नीजी निवेस के प्रस्ताव सामने आएंगे कारेशेदर में चलिया रही दुविदा पॉनिस्ति संभावित है मगर नई कारियोजनाओं में उपलब्धी हासिल होगी और संबंधित मामलों में यात्रा भी संभावित है आर्थिक लाव के नए अवसर सामने आएंगे और मातरी पक्षि से सहीयोग जारी रहेगा साजेदारी के कामों में आपके प्रयास तार्थक होंगे मगर भी भागिये करमचारियों से सावधानी अप्रेक्षित है महतुपूर निर्णय में अभिकारियों का हास्ता अच्छेप संभावित है अध्यान अध्यापन के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा और स्वास सम्मंधि संतुष्टी महसूस होगी ब्रिश्चेक राशी वाले जात्मों के लिए आज का दिन कामों में रुकावट और दुविधा पूर्ण मानसिक्ता के बीच लगा रहेगा मगर कारे छिद्र के विकास के प्रति उर्जा केंद्रित होगी और नई कारियोजनाओ को लागू करने में सहीयोग मिलेगा रचनात्मक प्रयास सफल रहेंगे संबंधित मामलों में प्रतिनिधित करने का मौका मिलेगा और यात्रा संभावित है आर्थिक लाव सामान रहेगा संतान संबंधि चिंता में रहात मिलेगी मगर नीजी कारियों में रुकावट या बाधा का संकेत मिलता है सिछा प्रतियोगितान में सफलता संभावित है नीजी संबंध प्रगाड होंगे और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा धनुराशी वाले जात्कों को स्वास संबंधि साउधानिया रखनी चाहिए आज का दिन अनावस्चक यात्रा मानसिक तनाव और भ्रमात्म की स्थिति वाला संभावित है मगर कारेच शेदर की संतुष्टी बनी रहेगी और सही योग मिलता रहेगा नई कारियोजनाओं के प्रष्टाव सामने आएंगे जिसमें सासन सत्य और अजिकारियों का सही योग सामील होगा आर्थिक लाग सामान दहेगा संबंधित मामलों में यात्रा का योग बना हुआ है धार्मिक भावना बलवती होगी और देवदर्शन के योग बनते हैं विध्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा है सफलता संभावित है और वाहन सावधानी से चलाएं मकर राशी वाले जात्कों को कारेच शेत्र में सुकून मीलेगा और प्रतिष्ठा में बिध्धियोगी अपनी कारी योजनाओं को और बहतर धंक से प्रस्तुत करने के लिए प्रेरणा और सही योग मिलता रहेगा साथ ही पारिवारिक दायत की पूर्ती में मन लगेगा छोटी यात्रा या प्रवास का योग बना हुआ है पारिवारिक सदस्यों पर खर्च की उमीद बनती है आथिक लाव की गति सामानी रहेगी साजे जारी के प्रस्ताव लावदायक रहेंगे वायवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा विद्यातियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा प्रयास जारी रखें और स्वास संबंधी जटिलताओं पर आवर्षक सावधानी बनाई रखें साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं कुम्भराशी वाले जात्तों को मानसिक दबाव महसूस होगा और नकारात्मक विचारों काउठना संबावित है हाला कि काम काज पूरे होंगे और कारेच्छित में निरंतरता बनी रहेगी सासन सब्ताव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा मगर कारेच्छितर के आवसक संसाधनों में खर्च का संकेत भी मिलता है साजेदारी लाहरायक रहेगी आतिक पक्सामान रहेगा वैवाहिक प्रस्तावों के लिए आज का दिन अनकूल है विद्याथियों को मेहनत करनी पड़ेगी मगर कुछ कामों में नकारात्मक लोगों से दूरी बना कर रखें वाद विवाद और न्यायाले संबंधी कारियों से परहेच करें साथ ही स्वाद संबंधी आवसक सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं मीन दाशिवाले जात्कों को आज भी सावधान रहना चाहिए बिरोधी पक्ष शक्री रहेंगे किसी मामले में साजिस के सिकार हो सकते हैं आवसक सावधानी बरकराब रखें महत्पुर्ण योजनाओं की रूपरेखा किसी से साजादना करें हाला कि कारी ओजनाओं की निरंतरता बनी रहेगी नए प्रस्तावों के लिए आज का दिन उचित होगा महत्पुर्ण योजने में सावधानी बरते हैं आर्थिक मामलों में सहयोग बना रहेगा संतान संबंधी चिंताओं में रहात मिलेगी विद्यातियों के लिए आज का दिन दुविधा पूर्ण बना रह सकता है और स्वास संबंधी आवशक सावधानी बनाई रखें आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए